देश में एक जुलाई से तीन नए कानून लागू होने जा रहे हैं और ये तीन नए कानून क्या होंगे, इनका स्वरूप कैसा होगा और अगर ये देश में जब लागू हो जाएंगे तो इसके बाद जो है धाराओं में क्या परिवर्तन होगा, इसे जानने के लिए हम डॉक्टर भूपेंद्र करवंदे के पास हैं जो छत्तीसगढ़ कॉलेज के प्रोफेसर हैं लॉ विभाग के। सर, आपका बहुत स्वागत है Vistaar News पर।
नमस्कार, नमस्कार।
पहला तो यही सवाल है कि ये तीन नए कानून के बारे में बता दीजिए, इनके तीन नए नाम भी हैं और ये क्या है ये भी बता दीजिए।
जी जी। आ, देखिए, म- देश में एक जुलाई से तीन नए कानून लागू होंगे, जिसमें सबसे पहला कानून होगा भारतीय nyay sanhita 2023, दूसरा कानून होगा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और तीसरा naya kanoon होगा भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023। आवश्यकता इन कानूनों की इसलिए है क्योंकि मैं ये मानता हूं कि कोई भी देश जब अपने अमृत काल में होता है तो वो बहुत सारी चीज़ों में परिवर्तन करता है, बहुत सारे परिवर्तन के दौर से गुजरता है और ऐसे में जब कानून में परिवर्तन करने की बात हो तो हमने वो आमूल परिवर्तन किए हैं। दंड विधि जो कि बहुत पुरानी दंड विधि थी उसमें परिवर्तन की आवश्यकता थी और, और वो परिवर्तन अब एक जुलाई से लागू हो रहे हैं, जो कि इस देश में वास्तविक रूप से अपराधों से निपटने के लिए आवश्यक थे।
अच्छा सर, इसमें बहुत तरीके के प्रावधान किए गए हैं और जो आईपीसी सीआरपीसी की धारा होती थी, कुछ जो नए कानून है उसमें धाराएं कम भी है, कुछ में ज़्यादा भी है, तो आखिर इसकी ज़रूरत कर क्यों पड़ी सर?
देखिए, स- बहुत सिंपल सा कंसेप्ट था कि भारतीय दंड संहिता में बहुत सारे जो अपराध थे वो अलग-अलग जगहों पर फैले हुए थे। अब उनको एक जगह पर एक अध्याय के भीतर लाया गया, धाराओं को कम किया गया, प- तीन सौ अंठावन धाराएं हो गई अब, जो कि भारतीय दंड संहिता में 511 धाराएं थी। तो ये, ये आवश्यकता थी। क्यों? क्योंकि देखिए, कानून जितना विस्तृत होता है उतना पेचीदा होता चला जाता है और मैं ये मानता हूँ कि कानून, अ, अगर स्पष्टता के साथ, कम धाराओं के साथ होगा तो वो उतना बहुत आसान होगा और उतने बेहतर तरीके से आपको परिणाम भी देगा।
अच्छा सर, जब ये तीन नए कानून देश में लागू होने जा रहे हैं तो इस बार चर्चा काफ़ी ज़्यादा है ज़ीरो एफआईआर की, हर जगह चर्चा हो रही है, अखबार में भी चर्चा है और लोग भी इसे जो है इंटरनेट पर काफ़ी सर्च कर रहे हैं। तो आखिर ये ज़ीरो एफआईआर क्या है, इसको अगर aasan bhasa me समझना हो तो?
आ, आ, बिल्कुल, ये बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। पहले आपको ध्यान होगा कि जब भी कोई अपराध घटित होता था तो, अ, जो पीड़ित पक्षकार होता था उसके लिए ज़रूरी होता था कि वो अपने संबंधित थाने में जाकर उस, उसकी एफआईआर दर्ज करे, उसकी प्रथम सूचना रिपोर्ट दे। लेकिन, अ, कई बार ऐसा होता था कि उस थाने का बाहर साधक अधिकारी रिपोर्ट लिखने से मना कर दे रहा है या वहाँ पर कोई उपस्थित नहीं है और एफआईआर लिखने में आप लेट होते चले जा रहे हैं, तो उस समय आपको जो सूटेबल थाना लगता है, ये ज़-, बिल्कुल अब ज़रूरी नहीं है कि वो आपके संबंधित अपराध के क्षेत्र में घटा हुआ अपराध हो, आपके थाना क्षेत्र में घटा हुआ अपराध हो, आप जिस थाना क्षेत्र में चाहे वहाँ जाकर आप उसको, अ, एफआईआर को दर्ज करा सकते हैं और उसके बाद फिर वह, अ, जो, अ, जो पुलिस अपनी प्रोसीडिंग को उसको कंप्लीट करेगी और संबंधित थाने को उसे भेज देगी।
सर, नए कानून में मॉब लिंचिंग का भी प्रावधान किया गया है। हम भी देख रहे थे, पढ़ रहे थे, तो हमें भी समझ आया कि मॉब लिंचिंग को भी जो है इस बार इंक्लूड किया है, उसको लेकर भी कानून बन रहा है। अब देखिए, मॉब लिंचिंग देश भर में ये प्रचलित शब्द है, क्योंकि मॉब लिंचिंग कई बार सामूहिक हत्या कर दी जाती है, तो इसको लेकर क्या प्रावधान है?
देखिए, भारतीय दंड संहिता में पहले मॉब लिंचिंग शब्द तो था ही नहीं, क्योंकि 1860 की मैकाले की आईपीसी में ये शब्द कहाँ से आएगा। तो जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा कि कुछ नए शब्द जिनकी आवश्यकता थी, कुछ नए अपराध जिनकी आवश्यकता थी, उसमें एक मॉब लिंचिंग भी है। मॉब लिंचिंग मतलब सीधा सीधा तात्पर्य है कि भीड़ द्वारा हत्या कर देना। तो भारतीय दंड संहिता, भारतीय nyay sanhita में अब ये स्पष्टतः परिभाषित कर दिया गया है कि मॉब लिंचिंग का तात्पर्य क्या है। अगर मॉब लिंचिंग कोई करता है तो उसके लिए पनिशमेंट की बात कही गई है। पहले आप एफआईआर इस मामले में दर्ज नहीं कर सकते थे क्योंकि अपराध ही परिभाषित नहीं था। अब अपराध परिभाषित है, दंड परिभाषित है, तो अब आसानी से एफआईआर दर्ज हो सकती है।
अब बात कर लेते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा की, क्योंकि काफ़ी ज़रूरी हो जाता है कानून में राष्ट्रीय सुरक्षा की बात करना। आतंकवादी गतिविधि की हम बात करें या फिर राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरे में डालने की बात करें, तो इस बार कहा जा रहा है कि अपराध जो होंगे उसको लेकर के जो कार्रवाई होगी वो और सख्त की गई है सजा जो है, तो इसमें क्या प्रावधान है सर?
जी देखिए, सुप्रीम कोर्ट कई बार कह चुका था कि राजद्रोह जैसा जो कानून है जो कि भारतीय दंड संहिता में था और वो अंग्रेजों द्वारा कानून इसलिए लाया गया था ताकि क्रांतिकारियों को उससे उसे दंडित किया जा सके। फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने कई बार ये कहा कि आप राजद्रोह को क्यों भारतीय दंड संहिता में रखे हुए इसे हटा दीजिए, लेकिन जब अब जब नई संहिता बनी जिसे हम भारतीय nyay sanhita कहते हैं, यहाँ पर राजद्रोह शब्द न होकर अब देशद्रोह हो गया है। देश का मतलब यह है कि अगर अब आप राजा के विरुद्ध अपराध नहीं कर रहे, अब आप देश के विरुद्ध अगर उसकी उसकी सुरक्षा को संकट में डालने का अपराध कर रहे हैं तो आपको दंडित किया जाएगा। और ये एक, एक राष्ट्र को मजबूत करने के लिए इस धारा की आवश्यकता हमेशा थी और रहेगी।
कह सकते हैं कि एक लोकतांत्रिक शब्द का इस्तेमाल किया गया है जो एक पहले।
जी बिल्कुल। नहीं, अगर आप, अगर आप, अगर आप nyay sanhita को जाकर देखेंगे तो वहाँ पर आपको देशद्रोह शब्द नहीं मिलेगा, हेडिंग उन्होंने हटा दी है, लेकिन हाँ विषय को वैसा ही रखा है। और मैं ये मानता हूँ कि किसी भी देश की आंतरिक सुरक्षा बहुत बड़ा मुद्दा होता है, अगर आप उसे दंड विधि में रखते हैं तो ये बड़ा महत्वपूर्ण है और होना भी चाहिए।
ठीक है सर, अब एक बहुत ही जो बोलते हैं कि बहुत सेंसिटिव मुद्दा है नाबालिगों से दुष्कर्म का मामला, इसको लेकर भी कहा जा रहा है कि इस बार जो नए कानून बनाए गए हैं इसमें जो है सख्त प्रावधान किए गए हैं सजा के, इसमें जो है जो सजा होगा वो काफ़ी ज़्यादा सालों के लिए होगा, तो ये इसमें क्या प्रावधान है?
देखिए, नाबालिग को लेकर हमारे पास नाबालिग से दुष्कर्म को लेकर या उसके साथ जो अनैतिक कृत्य को लेकर जो था, हमारे पास पॉक्सो एक्ट ऑलरेडी था, लेकिन हमारी भारतीय दंड संहिता और पॉक्सो एक्ट में मैच नहीं बैठ रहा था। अब ऐसा हो गया है कि अब भारतीय nyay sanhita उसके अकॉर्डिंग ही काम करेगी। और ये भी बड़ा महत्वपूर्ण हो गया कि ऐसे व्यक्ति को कठोर से कठोर दंड का प्रावधान किया गया है जो कि भारतीय दंड संहिता में नहीं था और ये आवश्यकता भी थी।
सर ये आजीवन कारावास और या फिर इस तरीके का कुछ प्रावधान है?
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, ये आजीवन कारावास से मृत्युदंड का प्रावधान है।
अच्छा सर, आप बता भी रहे थे, अभी आपसे चर्चा हो रही थी कि इस बार जो छोटे जो चोर होते हैं और पॉकेट मार होते हैं, इनको लेकर भी कानून में प्रावधान किया गया है।
जी जी, देखिए क्या एक झपटमारी करके एक नया शब्द जो है इस बार संपत्ति के विरुद्ध अपराध वाले अध्याय में जोड़ा गया। उसका कारण ये है कि कई बार स्नैचिंग लोग कर लेते हैं, तो हमारे पास जो भारतीय दंड संहिता थी उसमें एक शब्द था लूट। लूट की परिभाषा थोड़ी कठिन थी, लेकिन अब जो झपटमारी है वो लूट से थोड़ी अलग हो गई है। और अगर कोई चैन खींच के भाग जाता है, कोई आपकी आपकी वस्तु लेकर भाग जाता है, तो उसे अब इस धारा के अंतर्गत रखा गया है, परिभाषित किया गया और उसके लिए दंड के प्रावधान किए गए हैं।
अच्छा सर, छह तरह के अपराधों की एक कम्युनिटी की भी जो है प्रावधान किया गया है कि इस तरीके की अगर कुछ होती है तो।
जी, वो एक संगठित अपराध शब्द का प्रयोग हुआ है। पहले ऐसा था कि बहुत सारे लोग मिलकर एक अपराध करते थे, तो उसमें से कई लोग घटनास्थल से दूर रहते थे, कई लोग घटनास्थल पर नहीं होते थे लेकिन मानसिक रूप से उपस्थित होते थे। तो भारतीय दंड संहिता की धारा 34 उसके साथ लगती थी और उनको दंड देने का काम किया जाता था, और उसमें से कई लोग बच जाते थे क्योंकि वो ये कहते थे कि हम वहाँ पर उपस्थित नहीं थे। लेकिन अब संगठित अपराध को परिभाषित कर दिया गया है। संगठित अपराध को इसलिए परिभाषित किया गया ताकि अगर कोई लोग व्यक्ति संगठन के साथ मिलकर काम करे तो सभी को एक साथ दंडित किया जा सके। और ये मुझे लगता है कि ये दंड संहिता में बहुत बड़ा सुधार है।
सर, जिस तरीके से मॉब लिंचिंग जो भी एक सामूहिक हत्या है, उस तरीके से जो है अब संगठन के द्वारा भी अगर कोई गलत कृत्य किया जाता है तो।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो ऐसा ही होगा और उसको पूरे संगठन के व्यक्तियों को उसके लिए दोषी माना जाएगा और दंडित भी किया जाएगा।
अच्छा सर, अब मेरा अगला सवाल बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए आपको याद होगा कुछ दिन पहले हिट एंड रन केस को लेकर के कानून लाई थी सरकार और उसका काफ़ी विरोध हुआ, खास करके जो ट्रक और बस के ड्राइवर हैं उन्होंने इसका विरोध किया। पहले क्या ये कानून था और इस नए कानून में इसका क्या प्रावधान?
देखिए, पहले उपेक्षा द्वारा मृत्यु कारित करने को लेकर बहुत क्लियरिफिकेशन नहीं था। अगर कोई व्यक्ति उपेक्षा द्वारा मृत्यु कारित कर देता है तो उसको बहुत अधिक सजा नहीं मिलती थी, आसानी से जमानत मिल जाती थी। अब जो कंसेप्ट हो गया है, अब वो ये हुआ है कि उपेक्षा द्वारा मृत्यु को एक तरफ किया गया, लेकिन उसमें एक ये कहा गया कि यदि कोई व्यक्ति उपेक्षा द्वारा मृत्यु करता है, या, या जैसे मान लीजिए आपने देखा होगा बहुत सारे लोग शराब पीकर गाड़ी चलाते हैं और किसी को मार देते हैं और उसके बाद वो वहाँ से भाग निकलता है। भाग निकलने का मतलब ये है कि आप सीधा चले गए, आपने ना तो पुलिस को सूचना दी और न ही न्यायालय में सूचना दी, किसी भी प्रकार की कोई सूचना नहीं दी, तो इसे कहेंगे वहाँ से भाग जाना। भागने के दो तरीके हैं, या तो आप वहाँ से भागकर अपनी पहले जान बचा लीजिए, उसके बाद पुलिस के पास चले जाइए, तो इसे हिट एंड रन नहीं माना जाएगा क्योंकि आप पुलिस के पास जाकर सरेंडर कर चुके हैं। तो इसमें अब ये 10 साल तक की सज़ा का प्रावधान और जुर्माना हो गया है और बहुत सारे लोग अब इसका इसीलिए विरोध कर रहे हैं, हालांकि 1 जुलाई से ये वाला प्रावधान लागू नहीं हो रहा है।
अच्छा सर, एक आ, हम जैसे लोग जो आम लोग हैं, जो लोगों के बीच में रहते हैं, तो हम देखते हैं कि लोगों के बीच में एक परसेप्शन बना रहता है कि कानून सख्त नहीं है।
एक्शन जो होता है लेट से होता है, लेट लतीफ़ी होता है। तो क्या ये जो तीन नए कानून आ रहे हैं, अब कहा जा सकता है कि अब जो है एक नया बदलाव का दौर शुरू होगा भारत में, देश में?
बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल है आपका। आपने देखा होगा देश में बहुत सारे मामले लंबित है। आपने देखा होगा कि पुलिस बहुत समय लेट से चालान भी पेश करती है। अब ये सारी चीज़ों में बदलाव हो गया है। अब आपको चालान पेश करने के लिए समय सीमा तय कर दी गई है, आपको इन्वेस्टिगेशन करने के लिए समय सीमा तय कर दी गई है। इसका मूल उद्देश्य यही है कि न्यायालय में लंबित प्रकरणों को अब कम किया जाए और लोगों का न्यायपालिका पर भरोसा बढ़े। और मैं ये मानता हूँ कि ये बहुत आवश्यक भी था, क्योंकि प्रक्रिया जितनी लेंदी होती चली जाएगी, लोगों को न्याय मिलने में उतना देर देरी होगी। और मैं ये मानता हूँ कि अगर देरी से किसी को न्याय मिलता है तो वो न्याय नहीं होता, अन्याय के बराबर है। तो इसमें ये प्रावधान हुआ है और ये बहुत व्यवस्थित तरीके से होगा।
एक आखिरी सवाल सर मेरा कि अब नए कानून तो आ रहे हैं, लेकिन कानून के भी एक बड़े स्वरूप होंगे, इसके अंदर भी बहुत सारे क्लॉज होंगे, डिटेलिंग होगा, क्या इसको इम्प्लीमेंट करना सरकार के लिए एक चैलेंजिंग होगा या फिर ये बहुत ही आसानी से जो है इम्प्लीमेंट हो सकता है?
देखिए, बिल्कुल आपका प्रश्न बहुत जायज़ और अच्छा है, इसलिए कि ये इतना आसान नहीं है कि आप एकदम से सारी धाराओं में परिवर्तन कर दें और उसको फिर बहुत आसानी से आप लागू करा दें, क्योंकि पुलिस, न्यायपालिका और लॉ के बच्चे जो हैं, इन सब के लिए अचानक से धारा बदलेगी, तो ये इतना आसान नहीं है। इसके लिए सरकार को बहुत बड़े स्तर पर मुहिम चलानी पड़ेगी, सरकार को लोगों को जागरूक करना पड़ेगा, पुलिस महकमे को आपको जागरूक करना पड़ेगा, जो एडवोकेट्स हैं उनके लिए भी आपको बहुत सारी व्यवस्थाएं करनी पड़ेगी, उनके लिए जागरूकता का प्रोग्राम चलाना पड़ेगा और एक समय लगेगा। लेकिन देखिए, ऐसा नहीं है कि कानून में बदलाव आवश्यक है और एक अच्छा कानून वही है जो समय परिस्थिति के अनुसार बदले। मेरा मानना यह है कि बदलाव अगर हुआ है तो हम बदलाव को एक्सेप्ट करें और धीरे-धीरे समय आएगा, एक टाइम आएगा कि जब आपको bhartiy nyay sanhita की भी सारी धाराएं पता होगी, आपको सीआरपीसी की भी सारी धाराएं पता हो जाएगी। तो इतना वो नहीं है, पर हाँ चुनौती तो है, एक समय आएगा। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि जब ये बहुत आसानी से लोगों के बीच में इम्प्लीमेंट हो जाएगा। मैं ये भी मानता हूँ कि इसको पहले हम प्रशासनिक महकमे, police, judiciary, advocates, law student तक तो पहुंचाए, उसके बाद सामान्य जनता तक भी पहुंचाना हमारी जवाबदारी होगी।
तो सर कुल मिला के हम लोग ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि ये जो तीन नए कानून अब लागू होने जा रहे हैं देश में, ये कहीं ना कहीं जो एक अंग्रेज़ों के ज़माने से एक निशानी रहा है भारत में, उसको मिटाने के लिए भी है, और इसके साथ ही जो हमारा एक न्याय प्रणाली चला आ रहा है उसमें एक तेज गति लाने, उसमें रफ्तार देने के लिए और लोगों को जल्द से जल्द न्याय मिले, इसके लिए ये कानून तीनों लागू लाभदायक होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, आपने एकदम सही कहा है। मैं यही मानता हूँ कि हमारे देश की न्याय प्रणाली में जो अंग्रेज़ों द्वारा स्थापित की गई थी उसको उसमें बदलाव की बहुत आवश्यकता थी और वो अंग्रेज़ों के हिसाब से था। अब ये हमारे देश के हिसाब से है, हमारी देश की चुनौतियों के हिसाब से है और एक समय आएगा जब बहुत हद तक के जो हम ड्रॉबैक्स मानते हैं कि जस्टिस सिस्टम में, लीगल सिस्टम में बहुत सारे ड्रॉबैक्स हैं, वो सारे बहुत सारे तो नहीं लेकिन बहुत हद तक के समस्याओं का समाधान होगा, लोगों को न्याय भी मिलेगा, लोगों को त्वरित न्याय मिलेगा।
बिल्कुल, तो मुझे लगता है कि सर ने जिस तरीके से समझाया और बहुत ही aasan bhasa me समझाया तो आप लोगों को समझ आ गया होगा कि आखिरकार ये तीन नए कानून हैं क्या और किस तरीके से इसको लागू किया जाएगा और इस लागू होने के बाद क्या लोगों को फ़ायदे मिलेंगे। मोटो यही है, उद्देश्य यही है कि लोगों को जो है न्याय जल्द से जल्द मिले और न्याय की जो प्रक्रिया है उसमें तेजी आए, और यही उद्देश्य के साथ जो है सरकार इसे जो है लागू करने जा रही है। अब देखने वाली बात होगी कि भविष्य में जब ये लागू हो जाएगा तो भविष्य में किस तरीके से इसके नतीजे सामने निकल कर आते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। कैमरा पर्सन खेमराज के साथ अनमोल तिवारी, Vistaar News.